जो जम्मू कश्मीर पुलिस के एक होनहार जवान थे और यहाँ पुलवामा के रहने वाले थे, जब वो सुबह अपने बच्चे को स्कूल की बस में छोड़ रहे थे, उस वक़्त उन पर कायराना हमला हुआ। वो यहाँ घर में छुट्टी पर आए हुए थे। बहुत ही दिल दहला देने वाला ये वाक़या है। ये केवल रियाज अहमद ठोकर साहब का कत्ल नहीं हुआ है, ये इंसानियत का कत्ल हुआ है। एक इतने शरीफ आदमी, हमदर्द आदमी, लोगों की खिदमतदार आदमी, जिसने कभी किसी जानवर को भी उसने तकलीफ़ नहीं पहुंचाई होगी, जिसने हमेशा सबका भला किया, जिसने लोगों की खिदमत की, ऐसे दर्द दिल रखने वाले इंसाफ पसंद अवाम के हमदर्द रियाज अहमद ठोकर साहब का जिस बेरहमी से कत्ल किया गया है, इंसानियत को भी दागदार किया है, इंसानियत को भी शर्मसार किया है, बहुत बड़ा गुनाह किया है इन गुनाहगारों ने। किस किताब में लिखा है? मैं पूछता हूं कि बेगुनाहों का ऐसे कत्ल करो। अपने छोटे से तीन साल के मासूम बच्चे को जो गाड़ी में बिठा के स्कूल भेज रहा है, किस किताब में लिखा है कि उसका जाके गोलियों से कत्ल कर दो? ये इंसानियत का कत्ल ये जिन्होंने भी किया है, उनको कानून तो सजा देगा, लेकिन ऊपर वाला खुदा भी ऐसे गुनाहगारों को कभी माफ नहीं करेगा। सवाल पैदा नहीं होता।